Hello friends, hashtag ask PS video series में आपका स्वागत है। I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. आपको Export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, उसका आंसर मैं यहाँ पे वीडियो के माध्यम से दूंगा। यहाँ पे फर्स्ट कमेंट है पटेल चिराग का, difference between logistic company, shipping and freight forwarding company. Yes, आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मैं आपको बता दूं, ये सारे लोग जो है सर्विस सेम देते हैं। जैसे कि Logistics company, Logistics company का काम है ट्रांसपोर्टेशन करना, वो by sea, by air, by road, जो भी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं उससे आप Logistics company कह सकते हो। Logistics वाले क्या करते हैं, बाय सी भी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, बाय रोड भी करते हैं, बाय एयर भी करते हैं, और वो लोग जो है कस्टम क्लियरेंस करके भी देते हैं। मतलब एज ए एक्सपोर्टर हम Logistics company को कॉन्टेक्ट करेंगे, वो वन स्टॉप सॉल्यूशन हमको दे देंगे। नेक्स्ट है Shipping company, जो शिप चलाती है वो कंपनी को हम Shipping company बोल सकते हैं। जो लोग कंटेनर को एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट लेके जाते हैं, तो शिपिंग लाइन का काम क्या है, कंटेनर एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट पहुंचाना। बट Shipping कंपनियां जो है वो क्या कर रही है, मतलब सारी सर्विसेज दे रही है, वन स्टॉप सॉल्यूशन। वो लोग ट्रांसपोर्टेशन करके भी देते हैं, वो लोग जो है कस्टम क्लियरेंस करके भी देते हैं, और वो जो हमारा कार्गो है उसे शिप करके भी देते हैं। तो वो लोग भी जो है Logistics की तरह सेम सर्विसेज देते हैं। बट मेन जो शिपिंग लाइन का काम है कंटेनर को यहां से वहां ले जाना है। नेक्स्ट है Freight forwarding, जो बाय एयर का बाय सी का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं उसे बोलते हैं Freight forwarding company. तो फ्रेट फॉरवर्डर भी जो है वो ट्रांसपोर्टेशन करके देंगे, कस्टम क्लियरेंस करके भी देंगे, Logistics करके भी देंगे। मतलब यहाँ पे जो है कंपनी के नाम डिफरेंट डिफरेंट है, सर्विसेज जो है यहाँ पे एक ही है। नेक्स्ट कमेंट है धारवी टांग का, वो भी इसके रिलेटेड है। Sir please make a video on freight forwarder agent means how it's work and how I can be freight forwarder. तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं, फ्रेट फॉरवर्डर मतलब वही ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, Logistics करते हैं, मतलब कार्गो को जो है एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं, उसे बोलते हैं फ्रेट फॉरवर्डर। मतलब आपका कंटेनर फ्रेट फॉरवर्डर जो है वो आपकी फैक्ट्री से उठा के बाहर की फैक्ट्री तक पहुंचा देगा। तो आप इसको जो है लॉजिस्टिक एजेंट भी बोल सकते हो, Freight forwarding एजेंट भी बोल सकते हो। तो इसका फ्रेट फॉरवर्ड एजेंट का काम क्या है, कार्गो को हमारी फैक्ट्री से बाहर की फैक्ट्री तक पहुंचाना और बीच के अंदर जो भी काम आते हो करना। जैसे कि यहां से Export करना है, हमारी फैक्ट्री से कार्गो उठाना है, उसको पोर्ट में आईसीडी में ले जाना है, उसका कस्टम क्लियरेंस करना है। तो फ्रेट फॉरवर्डर क्या करते हैं, सीएचए को हायर करते हैं और कार्गो का कस्टम क्लियरेंस करवाते हैं और जो है वो कार्गो को Export कर देते हैं। अब आपको जो है Freight forwarding एजेंट बनना है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी पर्सन Logistics company खोल सकता है, Freight forwarding जो है कर सकता है। आपको एक कंपनी खोलना है, उसका करंट अकाउंट को खोलना है, उसका जीएसटी नंबर लेना है और उसके बाद जो है आपको क्लाइंट ढूंढना है कि भाई हम लोग Freight forwarding का काम करते हैं, आप आपका कंट्री हमें दीजिए, हम आप जो बोलोगे उस हिसाब से एफओबी, सीआईएफ के हिसाब से, इनकोटर्म के हिसाब से जहां बोलोगे वहां पे पहुंचा देंगे। तो यहाँ पे ये कंट्री आपको मिल जाएगा। और दूसरा एक आपका काम है कि एयरलाइन और शिपिंग लाइन में बुकिंग लेना है। तो बुकिंग जो है एयरलाइन की बात करूं तो आईएटा एजेंट हो तो वही बुकिंग ले सकते हो। तो आप जो है दूसरे आईएटा एजेंट है उसके साथ टाइप कर सकते हो और अपना ये बिजनेस कर सकते हो। शिपिंग लाइन से कंट्री का बुकिंग लीजिए और एयरलाइन से एयर, एयर का बुकिंग जो वाया एजेंट आप करवा सकते हो और जो है आप Freight forwarding का काम कर सकते हो। और आप ए टू जेड सॉल्यूशन देना चाहते हो तो आप सी एच ए को हायर कर सकते हो या फिर फ्रीलांसिंग में सी एच ए को रख सकते हो कि मेरा कार्गो आएगा तो तू कस्टम क्लियरेंस करके देगा। तो आपको क्या करना है, एक्सपोर्टर से कंटेनर लेना है, उसके लिए आपको लगेगा ट्रक। तो ट्रक वाले से ट्रक रेंट करके वहां पे भेजना है। ट्रक वाला कंटेनर को उठाएगा, वो पोर्ट पे ले जाएगा, पोर्ट में जो आपने हायर किया हुआ सी एच ए है वो कस्टम क्लियरेंस करके देगा। उसके बाद वो कंटेनर जो है शिपिंग लाइन को हैंडओवर हो जाएगा और वो कंटेनर जो है Export हो जाएगा। आपको इनवॉइस बना के सारा खर्चा जोड़ के आपका प्रॉफिट जो भी बोला था वो जोड़ के सप्लायर को एक्सपोर्टर को देना है, एक्सपोर्टर आपको पेमेंट करेगा। तो इस हिसाब से आप Freight forwarding का बिजनेस शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट कमेंट है कुणाल का, ये भी Logistics के रिलेटेड है। सर कंसोलिडेशन क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं, ये आगे मैंने बताया, वो बताया एफसीएल के बारे में, फुल कंटेनर लोड जो है Export होता है उसके बारे में। अब आपको यहाँ पे Export करना है LCL cargo, less than container load, मतलब आपको जो है फाइव टन कार्गो Export करना है या फाइव बॉक्सेस Export करना है, तो वो आप कैसे करोगे? तो उसके लिए आपको Freight forwarding एजेंट जो है, जो सी एच ए बोले या लॉजिस्टिक एजेंट को मिलना पड़ेगा। वो क्या करेगा, वो आपका एलसीएल कार्गो Export करके देगा। तो सी एच ए को या फ्रेट फॉरवर्डर को आप कंसोलिडेटर भी बोल सकते हो। मतलब क्या हुआ, मतलब ये कि जो एलसीएल कार्गो का कंटेनर भरता है, समझो यहां पे कोई पर्सन है, फ्रेट फॉरवर्डर है, तो वो क्या करेगा, फाइव टन एक बंदे से कार्गो लेगा, दूसरे से फाइव टन लेगा, दू, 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 तीसरे से टू टन लेगा, फोर्थ से लाइक वन टन लेगा, ऐसे five to seven eight people से वो कार्गो लेगा और वो एक कंटेनर में भरेगा और वो कार्गो को Export कर देगा। तो एलसीएल कार्गो को इकट्ठा करना उसे बोलते हैं कंसोलिडेशन, मतलब कार्गो को कंसोल करना और उसके बाद जो है Export करना। तो वो जो है सीएचए करके देगा। आपका शिपिंग एजेंट जो है, आपका फ्रेट फॉरवर्डर जो है, वो आपके कार्गो का कंसोलिडेशन करेगा और Export करेगा। तो इसे ही बोलते हैं कार्गो का कंसोलिडेशन करना। नेक्स्ट कमेंट है, वो भी Logistics का कमेंट है, hashtag ask PS, sir what is supply chain management in short with example. तो सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या होता है? देखिए, Export import business के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है सप्लाई चेन मैनेजमेंट, मतलब गुड्स को टाइम टू टाइम सही जगह पे पहुंचाना, उसे बोलेंगे सप्लाई चेन मैनेजमेंट। मतलब क्या होता है, जैसे कि, कि अमेरिका के अंदर वॉलमार्ट करके सुपरमार्केट है, अब वहां पे कोई प्रोडक्ट बिक रहा है, जैसे कि गारमेंट है, टॉवेल बिक रहा है वहां पे, तो यहां से वेल्सपन करके कंपनी है वो यहां से Export करती है और अमेरिका में वॉलमार्ट import करके वॉलमार्ट जो है अपने स्टोर में बेचता है। तो सप्लाई चेन कहां पे आती है यहाँ पे? तो अब यहाँ पे सप्लाई चेन का मेन रोल है कि टाइम टू टाइम जो है कार्गो वहां पे पहुंचना चाहिए। देखिए सप्लाई चेन, सप्लाई तो है एक बार नहीं, पूरा चेन है, सप्लाई का चेन को बोलते हैं सप्लाई चेन। तो अब यहाँ पे जो है ये टॉवेल का सप्लाई चेन कैसे मैनेज होगा, जैसे कि यहाँ से अमेरिका कंट्री पहुंचने के लिए लगता है 40 डेज, अप्रोक्सीमेटली 40 डेज लगता है। मान लेते हैं कि मुंबई से कंट्री निकलेगा, यूएस के अंदर न्यूयॉर्क पोर्ट पे कंट्री पहुंचेगा 40 डेज में। तो अब वो 40 डेज में कंट्री पहुंच गया, उसके बाद वो जो है 5 डेज के अंदर वो मॉल में गुड्स पहुंच जाएगा और वहां बिकना शुरू होगा। अब यहाँ पे एक कंट्री पहुंच गया, वो बिक गया, दूसरा कंटेनर तुरंत ही वहां पे पहुंच जाना चाहिए। अगर नहीं पहुंचा तो सप्लाई चेन में गड़बड़ है। सप्लाई चेन के अंदर प्रॉपर गुड्स को प्रॉपर टाइम पे प्रॉपर जगह पे पहुंचाना होता है, उसे बोलते हैं सप्लाई चेन मैनेजमेंट। मतलब यहाँ पे पूरा मैनेज करना पड़ेगा कि 40 डेज का ट्रांजिट टाइम है और 5 डेज वहां से लगते हैं, 5 डेज यहां से, टोटल हो गया 50 डेज का ट्रांजिट टाइम वगैरह सब मिला के हो गया। तो यहां से जो कार्गो निकलेगा वो 50 डेज के बाद जो है मॉल के अंदर पहुंचेगा। तो उसका पूरा मैनेज करना कि कितना बिक रहा है उस हिसाब से यहां से कार्गो निकालना। जैसे कि कोई कंटेनर है 20 समंदर में है, 20 दिन के बाद पहुंचेगा, समझो 20 दिन के अंदर एक कंटेनर मॉल में खाली हो जाता है, तो यहां से उस हिसाब से कार्गो को निकालना पड़ेगा। तो एक कंटेनर बीच समंदर में पहुंचा, दूसरा कंटेनर यहां से निकाल देना है, वो कंटेनर वहां पे पहुंच गया, एक कंटेनर बीच समंदर में पहुंचा, तो उसके बाद तीसरा कंटेनर निकाल देना है। तो इसको मैनेज करना, इसको बोलते हैं supply chain management. Export import के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारा online Exim export import app को डाउनलोड कीजिए, आपको Export import के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। और भी आपको Export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए एंड Export import के लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और प्रैक्टिकली आप Export import सीखना चाहते हो तो हमारा जो ट्रेनिंग है एवरीथिंग अबाउट Export import को ज्वाइन कीजिए। Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. Export import के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारा Telegram Channel ज्वाइन कीजिए और मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एंड Export import के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे आपको जैसे नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Let's go global together. Thank you. जय हिंद।